हेलो दोस्तों, हिंदी की बिनती चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी के लिए बिहार टीजीटी में अभी हाल ही में जो बिहार शिक्षक भर्ती में टीजीटी के लिए यानी कक्षा 9 और 10 के लिए जो प्रश्न पत्र आया था, उसमें किस प्रकार के प्रश्न जो है पूछे गए थे, यानी कि किस टॉपिक से कितने प्रश्न पूछे गए थे, इस पर हम चर्चा करेंगे। और इसके बाद आपको सबसे ज़्यादा टॉपिक कौन सा पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, इन सभी पर चर्चा करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए हिंदी भाषा, जिसमें आप हिंदी भाषा का विकास, खड़ी बोली, अवधी भाषा आदि जो पढ़ते हैं, देवनागरी लिपि आदि जो भी चीज़ें हैं, इनसे ये चीज़ें जब आप पढ़ते हैं हिंदी भाषा का विकास किस प्रकार हुआ है, इससे छः क्वेश्चन पूछे गए थे। आदिकाल से भी छः क्वेश्चन पूछे गए थे, भक्ति काल से केवल एक प्रश्न आया था, रीति काल से तीन और आधुनिक काल से आठ प्रश्न आए थे। यानी कि अगर मैं बात करूं तो हिंदी साहित्य से प्रश्नों की बात की जाए तो करीब अठारह प्रश्न जो है आपके हिंदी साहित्य के इतिहास से पूछे गए थे, जहाँ पे आपका आदिकाल से आधुनिक काल की बात हो रही है काव्य की। वहीं पे उपन्यास से सबसे अधिक दस प्रश्न जो है आपके पूछे गए थे। कहानी से आपका पांच प्रश्न पूछा गया था। नाटकों से आपका छह प्रश्न पूछा गया था, जिसमें से पांच नाटक से थे, एक एकांकी से प्रश्न था। निबंध आलोचना से एक एक प्रश्न था। रेखा चित्र जीवनी, ये जो हमारा अन्य गद्य विधाएं हैं, इनसे एक भी प्रश्न नहीं आया था। पुरस्कार से संबंधित यानी कि साहित्य अकादमी पुरस्कार से प्रश्न था। शुक्ल जी के कथन से तीन कथन पूछे गए थे और अन्य आलोचकों में बात करें तो टोटल मिला के पाँच छः प्रश्न आपका कथन से संबंधित था। ठीक है, व्याकरण से अगर मैं कुल व्याकरण, व्याकरण यानी कि संपूर्ण व्याकरण जो आपका आ जाता है, यहाँ मैंने अलग अलग नहीं लिया है, अलंकार हो गया, विभक्ति हो गया, जो भी प्रश्न आए थे तो कुल मिला के व्याकरण से आपके बीस प्रश्न आए थे। पाश्चात्य काव्यशास्त्र और भारतीय काव्यशास्त्र, इनसे पांच प्रश्न पूछे गए थे। ठीक है, वहीं पे इसके अलावा एक एक प्रश्न आपका आदिवासी विमर्श, दलित विमर्श और स्त्री विमर्श से एक एक प्रश्न पूछा गया था। ठीक है, तो ये था हमारा टॉपिक कि किस प्रश्न से, किस टॉपिक से क्या प्रश्न पूछा गया था। अब आपको तैयारी के लिए सबसे अधिक क्या पढ़ना होगा, तो हिंदी भाषा का विकास, पिछली बार छः प्रश्न पूछे गए थे, तो इस बार भी करीब आप मान सकते हैं कि इससे पाँच छः सात एवरेज है, इतने क्वेश्चन इससे पूछे ही जाएंगे। इसके बाद जो अधिक मात्रा पढ़ना है वो है आपका आदिकाल। आदिकाल से भी आज ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं। इसके बाद आपको आधुनिक काल पढ़ने हैं, आधुनिक काल से भी अधिक प्रश्न पूछे जा रहे हैं। इसके बाद उपन्यास से, नाटक से, इनसे सबसे अधिक प्रश्न पूछे जा रहे हैं, कहानी से भी पूछे जा रहे हैं। तो इन सभी टॉपिक को आपको ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना है, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपको इनसे कवर करना है।
इसके बाद अगर मैं बात करूं तो आपको शुक्ल जी के कथन याद करने हैं, या फिर शुक्ल जी के बाद बच्चन सिंह, नंद दुलारे वाजपेयी, ये जो आलोचक हमारे आ जाते हैं उनके कथनों को पढ़ लीजिएगा। स्पेशली शुक्ल जी के तीन से चार प्रश्न आपके आने ही हैं, तो आपको ये टॉपिक कवर कर लेना है। बाकी तो सभी टॉपिक से कुछ ना कुछ प्रश्न ज़रूर आएगा। तो भारतीय काव्यशास्त्र, पाश्चात्य काव्यशास्त्र, इनसे भी प्रश्न आ रहे हैं। ये जितने हमारे आ जाते हैं विमर्श, इनसे भी आ रहे हैं। मुख्य रूप का अगर ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों की बात यहाँ पे हो रही है, आप इसका स्क्रीनशॉट रख सकते हैं ताकि आपके पास रहे कि किस टॉपिक से कितने प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है। ये आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। और आपको जो तैयारी ज़्यादा रखनी है वह है हिंदी भाषा, फिर आदिकाल हो गया, फिर आधुनिक काल, फिर उपन्यास, कहानी, नाटक और इसके बाद कथन। इन टॉपिक्स पे आप ज़्यादा कवर करेंगे। व्याकरण के लिए कोई भी व्याकरण की पुस्तक आप पढ़ सकते हैं, या फिर अगर पुस्तकों की बात करें तो आप ल्यूसेंट की पुस्तक ले सकते हैं। तो कोई भी ऐसी पुस्तक आप लेके इन सभी टॉपिक्स की तैयारी करिएगा। और बाकी हमारे चैनल पे भी आपको इससे संबंधित यानी कि बिहार शिक्षक भर्ती से संबंधित तैयारी कराई जा रही है। वीडियोस आपको रेगुलर मिल रही हैं, बीच में किसी कारण से वीडियो नहीं आ पा रहे थे, लेकिन जितने टॉपिक्स मैंने आपको अभी बताए हैं उन सभी टॉपिक्स को हमारे चैनल पे पूरा कराया जाएगा और एक एक चीज़ आपको अच्छे से बताई जाएगी। जैसा कि अभी आप देख सकते हैं कि बिहार एस्टेट का जब पेपर हुआ था तो तैयारी का जो स्तर था वो वही था जो आपकी परीक्षा में पूछा गया था। तो ठीक इसी प्रकार से इस पेपर की तैयारी भी उसी तरह से आपको करवाई जाएगी। तो अगर आपको पसंद हो मेरी वीडियोस तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद। आपके कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में अपने डाउट भी मुझे कमेंट करिएगा, मैं आपको कमेंट के द्वारा या वीडियो के द्वारा आपकी उस समस्या का समाधान भी ज़रूर करूंगी। धन्यवाद।